Hello everyone, TIKLES ACADEMY YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में how to draw cycloid ये टॉपिक को हम आगे बढ़ाएंगे और आज हम इसका 4th problem solve करेंगे। तो क्वेश्चन क्या रहेगा उसके लिए? क्वेश्चन रहेगा Draw a cycloid for a circular plane 50 mm diameter which rolls on a horizontal surface for one complete revolution. Assume that point P is at the right of circular plane. तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, इसका सॉल्यूशन हमें ड्रॉ करना है और सॉल्यूशन ड्रॉ करने का टेक्निक बिल्कुल वैसा ही रहेगा जैसा हमने इसके पहले के प्रॉब्लम्स में यूज किए थे। इस टाइप के प्रॉब्लम सॉल्व करते समय आपको सबसे पहले ये चेक कर लेना होता है कि पॉइंट पी का पोजीशन क्या दिया है। तो क्वेश्चन के लास्ट में देखो क्या लिखा है, क्वेश्चन के लास्ट में लिखा है point P is at the right of circular plane, यानी सर्कुलर प्लेन के राइट साइड में पॉइंट पी का पोजीशन दिया है। इसका मतलब यह है कि ये टाइप 4 का cycloid बनेगा। इसके पहले के वीडियोज में भी हमने ये बात बताए थे कि टोटल 4 टाइप के साइक्लॉइड्स होते हैं। पहला टाइप का cycloid वो होता है जिसमें पॉइंट पी का पोजीशन नीचे में दिया होता है। दूसरा टाइप का cycloid वो होता है जिसमें पॉइंट पी का पोजीशन ऊपर में दिया होता है। तीसरा टाइप का cycloid वो होता है जिसमें पॉइंट पी का पोजीशन लेफ्ट साइड में दिया रहता है। और फोर्थ टाइप का cycloid ये है जिसमें पॉइंट पी का पोजीशन राइट साइड में दिया है। तो आपको हमेशा cycloid के प्रॉब्लम ड्रॉ करते समय आपको, अ, पॉइंट पी का पोजीशन पहले चेक करना है, then after आपको उसी के अकॉर्डिंग वो cycloid ड्रॉ करना है। इसके पहले ऑलरेडी हमने टाइप 1, टाइप 2, टाइप 3 के cycloid के ऊपर ऑलरेडी वीडियोस बनाए थे, वो वीडियोस आप देख लीजिएगा, आपको वो टाइप के cycloid भी ड्रॉ करना आ जाएगा। और वो सभी टाइप के cycloid के ऊपर टेंजेंट एंड नॉर्मल कैसे ड्रॉ करना उसके ऊपर भी हमने स्पेशल वीडियोस बनाए थे, वो भी वीडियोस आप देख लीजिएगा। और वो सभी टाइप के cycloid आप अपने ड्राइंग बुक में जरूर ड्रॉ करके देखिए। चलो यहाँ पे फोर्थ टाइप का ये जो cycloid है ये हम स्टडी करने वाले हैं। इसमें पॉइंट पी का पोजीशन, जैसा हमने कहा कि वो, अ, पॉइंट पी का पोजीशन राइट साइड में है, तो चलो सबसे पहले यहाँ पे एक सर्कल बनाते हैं। सर्कल का डायमीटर कितना दिया है, क्वेश्चन के स्टार्टिंग में दिया है, that is circle का डायमीटर 50 mm। ये क्वेश्चन हमने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, वहां से भी आप देख सकते हैं। तो 50 mm डायमीटर का पहले हम यहाँ एक सर्कल बनाएंगे। तो ये देखिए हमने यहाँ 50 mm डायमीटर का सर्कल ड्रॉ कर लिया है। डायमीटर 50 mm है, इसका मतलब रेडियस 25 mm। और अब ये सर्कल को हमें यहाँ 12 पार्ट में डिवाइड करना है। सर्कल को 12 पार्ट में डिवाइड करने के लिए सबसे पहले सर्कल के सेंटर से एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लो। तो ये देखिए सर्कल के सेंटर से पहले हमने ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लिए और अब आप यहाँ पे इसको 12 पार्ट में डिवाइड करो। 12 पार्ट में डिवाइड करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, आप चाहे तो कंपास का यूज करो या तो आप प्रोटेक्टर यानी ही डी का यूज करो। ये प्रोटेक्टर का यूज करके आप आसानी से इसको 12 पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। प्रोटेक्टर को आपको यहाँ सेंटर में इस तरह से रखना है और यहाँ पे आपको एंगल्स लेने हैं, 30 का एंगल, 60 का एंगल, 90 का एंगल, 120 का एंगल, 150 का एंगल। ये देखिए इस तरह से आपको एंगल्स यहाँ पे मार्क कर लेना है। और अब ये सभी एंगल्स पे यहाँ पे लाइंस ड्रॉ करनी है और ये सर्कल 12 पार्ट में डिवाइड हो जाएगा।
तो ये देखिए हमने सर्कल को यहाँ 12 पार्ट में डिवाइड कर लिया है और अब हम यहाँ पे सभी को नेमिंग देंगे। पॉइंट पी का पोजीशन हम सबसे पहले शो करेंगे। तो पॉइंट पी जो है वो सर्कल के राइट साइड में है, ऐसा क्वेश्चन में दिया है। तो ये देखिए पॉइंट पी का पोजीशन सर्कल के राइट साइड में, और अब आपने जहां पॉइंट पी का पोजीशन दिया है वहां से आपको क्लॉकवाइज नेमिंग दे देना है, ठीक है। तो यहां से हम क्लॉकवाइज नेमिंग देंगे, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, ये सेवन, ये एट, ये नाइन, ये टेन, ये इलेवन और P यानी ट्वेल्व। इस तरह से आपको हमेशा ये बात का ध्यान रखना है कि पॉइंट P का पोजीशन जहां पे हो वहां से आपको क्लॉकवाइज नेमिंग देना है। अगर पॉइंट P का पोजीशन नीचे है तो यहां से आपको क्लॉकवाइज वन टू थ्री फोर देना है। अगर पॉइंट P का पोजीशन ऊपर है तो वहां से आपको क्लॉकवाइज वन टू थ्री फोर स्टार्ट करना है। और अब देखो पॉइंट का पोजीशन यहां है, इसलिए हमने यहां से क्लॉकवाइज वन टू थ्री फोर दे दिया है। हमेशा नेमिंग जो है वो आपको पॉइंट P के बाद क्लॉकवाइज नेमिंग ही देना है, ये बात का आप ध्यान रखो। तो ये हमने फाइनली सर्कल को टोटल ट्वेल्व पार्ट में डिवाइड कर लिया है। अब आपको क्या करना है, ये सर्कल को एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रोल कराना है। क्या कहा, ये सर्कल को एक हॉरिजॉन्टल सरफेस पे रोल कराना है फॉर वन कंप्लीट रिवॉल्यूशन। तो उसके लिए यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल सरफेस ड्रॉ करना पड़ेगा। तो चलो हॉरिजॉन्टल सरफेस हम ड्रॉ करेंगे। तो हॉरिजॉन्टल सरफेस ड्रॉ करते समय आपको क्या करना है, सबसे पहले प्रोटेक्टर से 90 डिग्री का एंगल लेना है, क्योंकि आप जो हॉरिजॉन्टल सरफेस ड्रॉ करोगे वो हॉरिजॉन्टल सरफेस ये वर्टिकल डायमीटर पे एग्जैक्टली परपेंडिकुलर आना चाहिए। तो क्या करो, सबसे पहले प्रोटेक्टर ले लो। प्रोटेक्टर जो है, प्रोटेक्टर का सेंटर ये नीचे जो पॉइंट है पॉइंट थ्री, इसके ऊपर आप रखो और इसका जो जीरो डिग्री है वो ये वर्टिकल डायमीटर पे सेट करो और यहाँ पे एक नाइंटी डिग्री का एंगल लो। तो ये देखिए यहाँ पे हम प्रोटेक्टर से 90 डिग्री का एंगल लिए हैं और ये 90 डिग्री के एंगल पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करेंगे, क्योंकि हमने आपको क्या कहा कि हॉरिजॉन्टल जो सरफेस है वो वर्टिकल डायमीटर पे एग्जैक्टली परपेंडिकुलर आना चाहिए। तो ये देखिए हम इस तरह से यहाँ पे हॉरिजॉन्टल सरफेस ड्रॉ कर रहे हैं। अब ये हॉरिजॉन्टल सरफेस का लेंथ क्या होगा, तो ये हॉरिजॉन्टल सरफेस का लेंथ उतना ही होगा जितना सर्कल का यहाँ पे सरकमफ्रेंस होगा, ठीक है। सर्कल का सरकमफ्रेंस यानी ही उसका पेरीमीटर। तो सर्कल का सरकमफ्रेंस आपको अलग से फाइंड आउट करना पड़ेगा। सर्कल का सरकमफ्रेंस फाइंड आउट करने के लिए फार्मूला रहेगा पाई इंटू डी या फिर टू पाई आर, ठीक है। तो पाई डी का फार्मूला यूज करो। तो पाई इंटू डी यानी डायमीटर, इसका डायमीटर कितना है 50 mm, तो हम यहां लिख लेंगे पाई इंटू फिफ्टी, तो ये आएगा अप्रोक्सीमेटली 157 mm, ठीक है। तो आपको क्या करना है, यहां से लेके इधर जो हॉरिजॉन्टल सरफेस है ये हॉरिजॉन्टल लाइन आपको 157 mm की ड्रॉ करना है। तो चलो ये देखिए हम यहाँ पे 157 mm यहाँ पे पहले मार्क कर लेते हैं। तो ये देखिए हमने यहाँ पे हॉरिजॉन्टल सरफेस ड्रॉ कर लिया है और इसका लेंथ हमने यहाँ 157 mm लिया है। अब आपको क्या करना है, इसके बाद ये जो हॉरिजॉन्टल सरफेस है इसको भी आपको 12 पार्ट में डिवाइड करना है। क्यों? क्योंकि आपने सर्कल को 12 पार्ट में डिवाइड किए हैं। हमेशा ध्यान में रखो, जितने पार्ट में सर्कल को डिवाइड करोगे उतने ही पार्ट को, उतने ही पार्ट में ये हॉरिजॉन्टल सरफेस को भी डिवाइड करना है। अगर आपने सर्कल को मान लो 8 पार्ट में अगर डिवाइड किए होते तो हॉरिजॉन्टल सरफेस को भी आपने 8 पार्ट में डिवाइड करना है। ठीक है, तो अभी हमने सर्कल को 12 पार्ट में डिवाइड किया है, इसलिए ये हॉरिजॉन्टल सरफेस जो है, इसका मतलब ये जो पाई डी का लेंथ है 157 mm का, इसको हम यहाँ 12 पार्ट में डिवाइड करेंगे। ये डायरेक्टली स्केल से डिवाइड नहीं हो पाएगा, इसलिए आपको क्या करना है, यहाँ थोड़ा कंस्ट्रक्शन करना है। कैसे कंस्ट्रक्शन करेंगे, तो आपको क्या करना है, एक, एक इंक्लाइंड लाइन यहाँ पे ड्रॉ करना है, 12 पार्ट में डिवाइड करना है, इसलिए हम यहाँ पे 12 सेंटीमीटर का एक इंक्लाइंड लाइन ड्रॉ करेंगे। कितने भी डिग्री एंगल पे ड्रॉ करो कोई फर्क नहीं पड़ता। ठीक है, जनरली ये 20 से लेकर 30 डिग्री का एंगल जनरली इसके लिए यूज किया जाता है, लेकिन एंगल जो है वो आपको मेजर करके लेने की जरूरत नहीं है। आप अंदाजे से ऐसा यहाँ पे 12 सेंटीमीटर का लाइन ड्रॉ करेंगे, कितने भी डिग्री एंगल पे तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये देखिए हमने यहाँ पे 12 सेंटीमीटर का इंक्लाइंड लाइन ड्रॉ कर लिया है और अब ये 12 सेंटीमीटर के लाइन को हम 12 पार्ट में डिवाइड करेंगे, 1 1 सेंटीमीटर का एक पार्ट। तो ये हमने यहाँ स्केल रखे और अब हम इसको डिवाइड करना स्टार्ट करते हैं। तो ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड पार्ट, ये फोर्थ, ये फिफ्थ, ये सिक्स्थ, ये सेवन, इस तरह से आपको टोटल यहाँ 12 पार्ट में डिवाइड करना है। Then ये एट्थ, ये नाइन्थ, ये टेंथ, ये इलेवन और ये ट्वेल्व। देखिए हमने यहाँ पे ये इंक्लाइंड लाइन जो 12 सेंटीमीटर का बनाया है इसको हमने 12 पार्ट में डिवाइड कर लिए। अब आपको क्या करना है, ये जो लास्ट पार्ट है, ये लास्ट पार्ट आपको ये 157 का ये जो लास्ट एंड है हॉरिजॉन्टल सरफेस, इसको आपको यो, ये जो है ये इस तरह से ज्वाइन करना है। ये देखिए ये हमने यहाँ पे ज्वाइन कर लिए और अब ये ज्वाइन करने के बाद अब आपको रोलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर का यूज करते हुए अब आपको क्या करना है, ये लाइन को एग्जैक्टली पैरेलल आपको सभी के सभी लाइंस ड्रॉ करने हैं। ये जो जितने भी पार्ट्स आपको दिखाई दे रहे हैं सभी पार्ट से आप लाइंस ड्रॉ करेंगे और ये जो आपने पहली लाइन बनाया है वो उसको एग्जैक्टली पैरेलल चाहिए। ठीक है, तो ये आप रोलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर से ड्रॉ करो, बहुत ही सही बनेगा। अभी फिलहाल हमारे पास ये एक सिंगल स्केल है तो हम ये सिंगल स्केल से ड्रॉ करने का ट्राई करेंगे। तो चलो ये हम ड्रॉ करेंगे। तो ये देखिए जैसा हमने कहा था सभी पार्ट से हमने पैरेलल लाइन ड्रॉ कर लिया है। इससे क्या हुआ, ये जो 157 mm वाला ये जो लाइन था ये हॉरिजॉन्टल सरफेस ये 12 पार्ट में डिवाइड हो चुका है। चलो इसको नेमिंग दे देंगे। तो ये, ये देखिए ये फर्स्ट पार्ट, then ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड पार्ट, ये फोर्थ पार्ट, ये फिफ्थ पार्ट, ये सिक्स्थ, then ये सेवन्थ पार्ट, ये एट्थ पार्ट, ये नाइन्थ पार्ट, ये टेंथ पार्ट, ये एलेवेंथ और ये लास्ट में ट्वेल्थ पार्ट। इस तरह से हमने हॉरिजॉन्टल सरफेस को भी 12 पार्ट में डिवाइड कर लिया है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, अब इसके बाद ये जो सर्कल के जितने भी पार्ट्स है सभी पार्ट से आपको हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करना है। जब आप ड्रॉ करोगे तो ये जो 4 और 2 है वो एक ही लाइन में आएगा, then ये 5 और 1 ये भी एक लाइन में आएगा, ठीक है, 7 और 11 ये भी एक लाइन में आएगा। ये एक लाइन में आना ही चाहिए, तो ही समझ लो जो आपने ड्रॉ किया है वो बिल्कुल करेक्ट है। तो चलो यहाँ पे सभी पार्ट, सभी पॉइंट से हम हॉरिजॉन्टल लाइन पहले ड्रॉ कर लेते हैं।
तो ये देखिए, जैसा हमने कहा था सर्कल के सभी पार्ट से हमने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ कर लिए है, that is parallel to the base line. और अब इतना होने के बाद क्या करना है, ये जो सर्कल का सेंटर है, देखो सर्कल के सेंटर को हम कहेंगे सेंटर सी, ठीक है। और अब आपको क्या करना है, ये जो सेंटर से निकली हुई ये जो लाइन है that is centre line, ये सेंटर लाइन को भी 12 पार्ट में डिवाइड करना है। सेंटर लाइन को 12 पार्ट में डिवाइड करने के लिए ये जो नीचे के जो 12 पार्ट्स है इसका आपको यूज करना है। ये नीचे के पार्ट्स, ये सेंटर लाइन के ऊपर ऐसे शिफ्ट करो, ठीक है। और इसके लिए भी आप रोलर्स के लिए मिनी ड्राफ्टर का यूज करो। ये ऐसा जो वर्टिकल डायमीटर है, ये वर्टिकल डायमीटर को ऐसा स्केल पहले ऐसा पैरेलल सेट कर लो और ये वन तक लेके आइए और वन से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करिए। ये देखिए, ये टू तक लाइए, टू से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करिए, ये देखिए इस तरह से। फिर ये थ्री तक लाइए, थ्री से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करो, फिर फोर से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करो, इस तरह से आपको ट्वेल्व तक करना है। तो ये देखिए, जैसा हमने कहा था ये सेंटर लाइन को हमने 12 पार्ट में डिवाइड कर लिया है। उसके लिए ये नीचे के पार्ट सभी के सभी ऐसा ऊपर हमने शिफ्ट किए और यहाँ पे हमने सेंटर लाइन को यहाँ पे नेमिंग भी दे दिया है C one, C two, C three, C four, C five up to C twelve. इस तरह से ये सेंटर लाइन 12 पार्ट में डिवाइड हो चुका है। तो फाइनली कंस्ट्रक्शन यहाँ पूरा हो चुका है। अब इसके बाद हमें यहाँ पे cycloid के जो पॉइंट्स है वो हमें मार्क करना है। तो वो मार्क करने के लिए अब आपको कंपास ले लेना है। कंपास में रेडियस का लेंथ ले लो, ये जो सर्कल है इसका जो भी रेडियस है इसका लेंथ आप कंपास में ले लो। तो ये देखिए, ये रेडियस का लेंथ जो है ये हमने कंपास में यहाँ ले लिए, ठीक है, रेडियस का लेंथ ले लिए। और अब आपको क्या करना है, कंपास का जो सेंटर है ये C1 पे रखना है। क्या कहा, कंपास का सेंटर C1 पे रखो और ये जो सर्कल का ये जो फर्स्ट पार्ट है यहां से जो हॉरिजॉन्टल लाइन गई है इसके ऊपर कट करो, ठीक है। कंपास का सेंटर C1 पे और ये देखिए ये हॉरिजॉन्टल लाइन पे हम कट करेंगे, जो वन नंबर की जो लाइन गई है उसके ऊपर हमने कट कर दिए। और अब कंपास का सेंटर C2 पे रखो और ये जो टू की जो लाइन गई है इसके ऊपर कट करो, ठीक है। और ये देखिए कंपास का सेंटर हमने C2 पे रखा और ये टू की लाइन जो जा रही है उसके ऊपर हम ये कट करेंगे। तो ये हमने यहाँ कट कर दिए, देखो यहाँ पे वो कट गया। उसके बाद कंपास का सेंटर जो है वो C3 पे रखो, C3 पे, और ये जो थ्री की लाइन जो जा रही है, ये देखो ये जो थ्री की लाइन जो जा रही है उसके ऊपर कट करो। तो ये जब आप कट करने को जाएंगे तो ये बराबर एग्जैक्टली थ्री के ऊपर आएगा, ठीक है, यहाँ पे इस तरह से थ्री के ऊपर आएगा, ठीक है। इसके बाद कंपास का जो सेंटर है वो C4 पे रखो और ये जो फोर की लाइन जो जा रही है उसके ऊपर कट करो, लेकिन ये आपको क्लॉकवाइज कट करना है, एंटी क्लॉकवाइज कट मत करना, ठीक है। इस तरह से आपको क्लॉकवाइज कट करते हुए चलना है। तो कंपास का सेंटर हमने C4 पे रखे और फोर की लाइन पे हम कट करेंगे। तो ये देखिए फोर की लाइन पे हम यहाँ पे इस तरह से कट करेंगे, ये देखिए यहाँ पे फोर की लाइन पे कट गया। इसका मतलब ये C1, ये देखो ये C1 पे रखने से ये फर्स्ट पोजीशन यहाँ मिला, C2 पे रखने से ये सेकंड पोजीशन यहाँ मिला, C3 पे रखने से थर्ड पोजीशन यहाँ मिला और फोर्थ पोजीशन बिल्कुल इसके ऊपर में यहाँ पे मिला, ठीक है, ये फोर की लाइन पे। अब इसके बाद कंपास का सेंटर जो है वो C5 पे रखो और ये जो फाइव की जो लाइन गई है, फाइव की लाइन, उसके ऊपर कट करो, कंपास का सेंटर C5 पे। तो ये देखो फाइव की लाइन पे हम ये कट करेंगे, ये यहाँ पे कट गया। उसके बाद ये सिक्स की लाइन कंपास का सेंटर सी सिक्स पे रखो और सिक्स की लाइन पे कट करो, तो ये हमने यहाँ सिक्स की लाइन पे कट कर दी, यहाँ पे कट गया। उसके बाद ये सेवन की लाइन कंपास का सेंटर सी सेवन पे रखो और सेवन की लाइन पे कट करो, तो ये देखिए ये सेवन की लाइन पे हमने यहाँ पे कट कर दिए। उसके बाद कंपास का सेंटर सी एट पे रखो और ये जो एट की जो लाइन जा रही है वो एट की लाइन पे आपको कट करना है, तो ये देखिए ये एट की लाइन पे हमने ये कट कर दिए। उसके बाद ये नाइन की लाइन कंपास का सेंटर सी नाइन पे रखो और नाइन के लाइन पे कट करो, तो जब आप इसको कट करने को जाएंगे तो ये नाइन के लाइन के ऊपर ओवरलैप करेगा, ठीक है, क्योंकि सी नाइन से लेके उतना जो है वो रेडियस का ही लेंथ है। उसके बाद कंपास का सेंटर सी टेन पे रखो और ये जो टेन की जो लाइन जा रही है उसके ऊपर कट करो, तो ये देखिए ये हम टेन की लाइन पे कट किए हैं। उसके बाद ये इलेवन की लाइन कंपास का सेंटर सी इलेवन पे रखो और ये इलेवन की लाइन पे कट करो, ये देखिए अब ये बाहर निकलेगा, बाहर निकलेगा क्योंकि ये जो पॉइंट पी है ये सेंटर के राइट साइड में है, तो वहां पे जो ट्वेल्थ पोजीशन आएगा वो भी सी ट्वेल्व के राइट साइड में आएगा, ठीक है। इलेवन का हो गया। उसके बाद ये ट्वेल्थ की लाइन है, कंपास का सेंटर सी ट्वेल्व पे रखो और ये ट्वेल्थ पार्ट जो है वो यहाँ पे इस तरह से कट करो। ये देखिए हमने फाइनली सभी पोजीशंस जो है वो हमने यहाँ पे मार्क कर लिए हैं। अब हमने क्या करना है, अब ये सभी को हमने ज्वाइन करना है। जब ये सर्कुलर प्लेन हॉरिजॉन्टल सरफेस के ऊपर, ये बेस लाइन के ऊपर जब ऐसे रोल करेगा फॉर वन कंप्लीट रिवॉल्यूशन, तो ये पॉइंट पी के पाथ को ट्रेस करते हुए हम यहाँ पे कर्व ड्रॉ कर रहे हैं। तो ये पॉइंट पी का पाथ जो है पहले ऐसा पॉइंट पी नीचे जाएगा, फिर नीचे जाएगा, फिर नीचे जाएगा, फिर ऐसा ऊपर होते हुए ऐसा इस तरह से पॉइंट पी का प्लेस होगा। अब ये सभी प्लेसेस हमने यहाँ पे मार्क कर लिए हैं, बस ये सभी को हमें ज्वाइन करना है। अब इनको ज्वाइन करने के लिए आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप इसको फ्री हैंड ज्वाइन करो, ठीक है, या तो आप इसको फ्रेंच कर्व का यूज करके ड्रॉ करो। वैसे आप अगर फ्रेंच कर्व का यूज करके ड्रॉ करेंगे तो बहुत ही अच्छा और स्मूथ कर्व बनेगा। फ्रेंच कर्व की आपको प्रैक्टिस करना चाहिए। अब इतने बड़े बोर्ड के लिए फ्रेंच कर्व तो आता नहीं है मार्केट में, तो हम क्या करेंगे, इसको फिलहाल फ्री हैंड ज्वाइन कर लेंगे। तो चलो इसको हम ड्रॉ करते हैं। तो ये देखिए हमने पॉइंट पी के पाथ को ट्रेस करते हुए हमने यहाँ पे ये एक कर्व ड्रॉ कर लिया है और ये है साइक्लॉइड कर्व, ठीक है। ये बहुत अच्छा नहीं बना है क्योंकि ये हमने यहाँ पे फ्री हैंड ज्वाइन किया है, इसलिए थोड़ा सा कम ज्यादा हुआ होगा। लेकिन जब आप इसको ड्राइंग बुक में फ्रेंच कर्व का यूज करके ड्रॉ करोगे ना तो बहुत ही अच्छा और स्मूथ कर्व बनेगा, ठीक है। और यहाँ पे हमने पॉइंट पी के पोजिशन भी यहाँ पे शो कर लिया है। देखो इनिशियली पॉइंट पी यहाँ पे था, देन ये है पॉइंट पी वन, देन ये पी टू, देन ये पी थ्री, देन ये P four, P five, P six, P seven, P eight, P nine, P ten, P eleven और लास्ट में ये पी ट्वेल्व। इस तरह से सभी पॉइंट्स को हमने नेमिंग भी यहां पे दे दिया है, ठीक है, इस तरह से। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, तो इसमें इंपॉर्टेंट ये है कि ये देखो ये जो सर्कल है, सर्कल के राइट साइड में पॉइंट पी है, ठीक है। इसका मतलब सेंटर के, ये देखो ये सर्कल का सेंटर, सेंटर के राइट साइड में पॉइंट पी है, तो जो लास्ट पोजीशन है, देखो लास्ट पोजीशन जो पी ट्वेल्व है वो भी सी ट्वेल्व के राइट साइड में आया है, ठीक है। इसमें राइट साइड में है इसलिए लास्ट पोजीशन भी सेंटर के राइट साइड में, ये सेंटर का पॉइंट है ना सी ट्वेल्व, इसके राइट साइड में आया है इस तरह से, तो ये आना ही चाहिए। तो समझ लो जो आपने ड्रॉ किए हैं वो बिल्कुल करेक्ट है।
इस तरह से क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये हमने पूरा सॉल्यूशन बना लिए। सॉल्यूशन तो कंप्लीट हो चुका है। क्वेश्चन में कहीं पे भी टेंजेंट या नॉर्मल ड्रॉ करो ऐसा क्वेश्चन में लिखा हुआ नहीं था, तो फिलहाल हम यहाँ पे टेंजेंट और नॉर्मल तो ड्रॉ नहीं कर रहे, लेकिन अगर आपको cycloid पे टेंजेंट और नॉर्मल कैसे ड्रॉ करना वो अगर आपको समझना है तो इसके पहले ऑलरेडी हमने उसके पहले इसके पहले के सभी types, type 1, type 2, type 3, सभी टाइप की जो cycloid थे सभी के ऊपर हमने टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ किए थे, आप वहां से वो स्टडी कर सकते हैं। वैसे एक काम करेंगे, आने वाले दिनों में हम एक स्पेशल वीडियो बनाएंगे, उसमें ये जो टाइप 4 है, ये टाइप 4 के कर्व के ऊपर भी हम यहाँ पे आपको टेंजेंट और नॉर्मल ड्रॉ करके बताएंगे, उसके लिए अलग एक वीडियो बनाएंगे। फिलहाल क्वेश्चन में जो लिखा था उसके अकॉर्डिंग ये सॉल्यूशन बनके तैयार है, ये सॉल्यूशन कंप्लीट हो चुका है। उम्मीद करते हैं कि ये सॉल्यूशन आपको समझ में आया होगा। ये सॉल्यूशन आपको अपनी ड्राइंग बुक में जरूर ड्रॉ करके देख लेना चाहिए। ये था how to draw cycloid का आज का वीडियो। आज के वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में एक न्यू टॉपिक के साथ। Thank you very much.